भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा द्वारा प्लाज्मा डोनेशन अभियान युद्ध स्तर पर चलाया जा रहा है। हर जिले में जो लोग कोरोना की जंग जीत चुके हैं, ऐसे लोगों की लिस्ट युवा मोर्चा द्वारा प्रदेश के प्रत्येक जिले के सीएमओ, एनजीओ व अन्य माध्यमों से एकत्रित कर उन लोगों से संपर्क साधकर उन्हें प्लाज्मा डोनेट करने के लिए जागरूक किया जा रहा है। ये कहना है भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राहुल राणा का। वह आज धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में मार्केट कमेटी के पूर्व चेयरमैन सुरेश सैनी कुक्कू के कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। यहां पहुंचने पर उनका सुरेश सैनी व अन्य गणमान्य लोगों ने बुके देकर स्वागत किया। राहुल राणा ने कहा कि युवा मोर्चा की प्राथमिकता इस समय केवल और केवल कोरोना को हराना है। युवा मोर्चा द्वारा प्लाज्मा डोनेशन अभियान युद्ध स्तर पर चलाया जा रहा है। कोरोना की जंग जीत चुके लोगों को प्लाज्मा डोनेट करने के लिए जागरूक किया जा रहा है। पिछले पंद्रह दिनों में हजारों लोगों ने इस अभियान से जुड़कर प्लाज्मा डोनेट किया है। उन्होंने बताया कि इस अभियान में युवा मोर्चा की टीम लगातार सक्रिय है और प्रदेश भर में प्लाज्मा डोनेशन अभियान को सकारात्मक परिणाम भी मिल रहे हैं। इस मौके पर मार्केट कमेटी के पूर्व चेयरमैन सुरेश सैनी ने भी राहुल राणा को बधाई दी और उनके नेतृत्व में युवा मोर्चा संगठन के और अधिक मजबूत होने की कामना की। इस मौके पर भाजपा के पूर्व जिला महामंत्री एवं चौपाल के प्रदेश संयोजक रविंद्र सांगवान, केडीपी के पूर्व सदस्य डॉक्टर सौरभ चौधरी व अन्य गणमान्य लोग मौजूद थे। नमस्कार दोस्तों, आज भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राहुल राणा कुरुक्षेत्र में मार्केट कमेटी के पूर्व चेयरमैन सुरेश सैनी कुक्कू के प्रतिष्ठान पर पहुंचे हैं, जहां उनका कार्यकर्ताओं ने भव्य स्वागत भी किया है। आज हम राहुल राणा जी से पार्टी, संगठन और उनकी प्राथमिकताओं को लेकर जानकारी लेंगे, इनकी योजनाओं के बारे में जानकारी लेंगे। नमस्कार राहुल जी। आ, राहुल जी, पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई प्रदेश अध्यक्ष बनने के।
नमस्कार जी। धन्यवाद जी।
आ, राहुल जी, आप आज प्रदेश अध्यक्ष बने हैं, आपकी नई नियुक्ति हुई है प्रदेश अध्यक्ष की। भारतीय जनता पार्टी में आपका एक लंबा संघर्ष रहा है, पार्टी के कार्यकर्ता आपके संघर्ष से भली भांति परिचित हैं, लेकिन जो दर्शक हैं या एक आम युवा है, प्रदेशवासी है, वो आपके संघर्ष को शायद आज उस तरह से ना जानता हो जैसे आपके साथी, आपके परिवारजन, आपके टीम जानती है। तो हम आपकी ज़ुबानी दर्शकों को बताना चाहेंगे कि पार्टी में आपका जो संघर्ष है, जिस पद पर आप आज पहुंचे हैं, आपकी क्या-क्या जिम्मेदारियां आपको पहले भी आप संभाल चुके हैं।
देखिए, सबसे पहले तो मैं हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय श्री मनोहर लाल जी और प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष श्री ओम प्रकाश धनखड़ जी और शीर्ष नेतृत्व का मैं दिल की गहराइयों से धन्यवाद करता हूँ कि पार्टी ने जिस विश्वास के साथ मुझे यह ज़िम्मेदारी सौंपी है, मैं उनके विश्वास पर खरा उतरूँगा। और भारतीय जनता पार्टी में पद नहीं मिलता, भारतीय जनता पार्टी में ज़िम्मेदारी दी जाती है। और आपने अभी पूछा कि आप किन किन दायित्व पे रहे हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब मैं पार्टी में कार्यकर्ता के रूप में मैंने काम करना शुरू किया, मेरे, मैं लगातार निरंतर काम करता रहा। पार्टी ने मुझे सबसे पहले हरियाणा प्रदेश का प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य भाजयुमो, भारतीय जनता युवा मोर्चा का बनाया। मैं निरंतर काम करता रहा, पार्टी ने मुझे यह ज़िम्मेदारी दी। मैं पूरी निष्ठा के साथ, ईमानदारी के साथ अपना दिन रात पार्टी को देने के लिए हर वक्त तैयार रहता था। तो मैं लगातार काम करता रहा। हमारे प्रदेश के अध्यक्ष मुकेश गौड़ जी थे उस टाइम, तो उसी टाइम पार्टी ने मुझे प्रदेश सचिव की ज़िम्मेदारी दी। फिर मैं प्रदेश सचिव में भी निरंतर मेहनत के साथ काम करता रहा। पार्टी ने मुझे प्रदेश उपाध्यक्ष की ज़िम्मेदारी दी। और अभी मैं फिर उपाध्यक्ष के बाद भी जो मुझे ज़िम्मेदारी सौंपी, मैं फिर दिन रात काम करता रहा। और पार्टी ने मुझे जो जो भी ज़िम्मेदारी दी, जो जो भी कार्य दिए, वो मैंने बेखूबी निभाए। और आज पार्टी ने मुझे इतनी बड़ी ये ज़िम्मेदारी दी है, मैं पार्टी को यह विश्वास दिलाता हूँ कि हमारे प्रदेश नेतृत्व को, शीर्ष नेतृत्व को, कि मैं आप लोगों के विश्वास पर खरा उतरूँगा।
राहुल जी, आपको एक नई बधाई अभी भी प्राप्त हुई है, शायद पता नहीं आपको पता है कि नहीं पता, कि आपके संघर्ष को देखते हुए आज ही भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेशाध्यक्ष हैं ओम प्रकाश धनखड़ जी, उन्होंने जो कोविड आपदा प्रबंधन टीम 2021 की जो अभी लिस्ट आई है, उसमें प्लाज्मा डोनेशन जो कमेटी बनाई है, उसमें मनीष यादव और राहुल राणा, आपका नाम भी उसमें जोड़ा गया, दो लोगों का। तो आपको एक बधाई अभी ताज़ा ताज़ा और भी मिल रही है जी।
धन्यवाद जी। मैं आदरणीय माननीय श्री ओम प्रकाश धनखड़ जी का धन्यवाद करता हूँ।
तो राहुल
वैसे तो माननीय ओम प्रकाश धनखड़ जी ने हम युवाओं को ये पहले ही कार्य दिया हुआ था। मेरे से पहले पूर्व प्रदेश अध्यक्ष मनीष जी इसको काम को देख रहे थे और दो दिन पहले मैंने 22 के 22 जिलों की वर्चुअल बैठक भी ली, कल गुरुग्राम की बैठक की और कल एक एक ज़िले में फ़ोन करके यह सूची बनाई। हमारा कार्यकर्ता सीएमओ से लिस्ट लेकर या किसी एनजीओ से या सेवा संगठनों से लिस्ट लेकर वो उनमें से उन लोगों को मोटिवेट करते हैं जिनको अभी कोरोना हुआ है और वो एंटीबॉडी उनके सेल बने हुए हैं, वो प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं। तो युवाओं को प्रेरित करके वो प्लाज्मा डोनेट करने का काम करते हैं। तो ये ज़िम्मेदारी पार्टी ने पहले ही युवाओं को दी हुई थी और भारतीय जनता युवा मोर्चा पार्टी की रीढ़ की हड्डी है।
तो ये जो प्लाज्मा डोनेशन का जो अभियान चल रहा है, पूरे प्रदेश भर में चल रहा है?
जी, ये 22 के 22 जिलों में चल रहा है, मैंने आपको अभी बताया ना, कल हमने सूची बनाई थी 22 के 22 जिलों अध्यक्षों से, लगभग 20 जिलाध्यक्षों से मेरी बात हो पाई। दो जिलाध्यक्ष से किसी कारणवश उनके पारिवारिक समस्या के कारण कोरोना कोविड से वो जूझ रहे हैं, तो 22 जिलों में से 20 जिलों से बात हुई और सभी जिलाध्यक्ष लगातार प्लाज्मा डोनेट करने का काम कर रहे हैं।
तो राहुल जी, आपको आ, कैसा रिस्पांस मिल रहा है कि जो प्लाज्मा डोनेशन का जो अभियान चल रहा है, लोगों में कहीं लगता है कि अभी भी लोगों में एक अज्ञानता का भाव है, कहीं लोगों में डर है कि यार हम कोविड को तो हरा चुके हैं लेकिन प्लाज्मा डोनेट करके कहीं हम फिर दिक्कत में ना आ जाए, तो जागरूकता है लोगों में आपको लगता है?
देखिए, मैंने आपको कहा कि हमारा कार्यकर्ता तभी युवा मोर्चा को ये कार्य दिया गया है कि जाके मोटिवेट करना पड़ता है, क्योंकि इसमें 45 साल से ऊपर वालों का हम प्लाज्मा नहीं ले सकते और जिनको कोविड हुआ है वो तीन महीने के अंदर अंदर एंटीबॉडी बनते हैं और जब वो लिस्ट आती है, लिस्ट में से हम रिफाइन करके 400 लगभग, जैसे हमारे जिलाध्यक्ष ने 400 से संपर्क किया, उसमें से 40 लोगों के प्लाज्मा बनता है, दे सकते हैं डोनेट, लेकिन जब एंटीबॉडी चेक कराते हैं हो सकता है उनमें से 15 या 20 लोग ही दे पाते हैं। और आपने पूछा कि लोग डर रहे हैं, डर इसलिए रहे हैं क्योंकि अब ये देहात तक गांव-गांव जाकर डर तो सबको लगता है, लेकिन हमारा कार्यकर्ता उनको प्रेरित करके, मोटिवेट करके युवाओं को आगे लेकर आता है और ज़्यादा से ज़्यादा प्लाज्मा डोनेट करने का काम करवा रहा है।
तो राहुल जी, बतौर प्रदेश अध्यक्ष आपकी मुख्य प्राथमिकताएं क्या क्या रहेंगी संगठन को लेकर?
देखिए, मैं पहले भी बता चुका हूँ, संगठन ने मुझे जो जिम्मेदारी दी मैं उस पर बखूबी निभाता आया हूँ। अभी पार्टी ने, आपने ही बताया कि मुझे ये जिम्मेदारी मिली है कि प्लाज्मा डोनेशन की, मेरा मेरी पार्टी का जो आदेश होगा, मैं प्राथमिकता अभी, क्योंकि हमारा पूरा हरियाणा प्रदेश नहीं पूरा भारत कोविड से संकट में जूझ रहा है और जब तक कोविड के संकट से बाहर नहीं आता, हमारी प्राथमिकता यही रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्लाज्मा डोनेट करा सकें, लोगों की, जिन लोगों को ब्लड की ज़रूरत है ब्लड दिलवा सकें और अन्य किसी भी तरह की, चाहे वो सामग्री को लेकर हो, चाहे खाने की सामग्री हो, हम सहायता करेंगे।
आपदा प्रबंधन, प्लाज्मा डोनेशन।
लेकिन मेरी प्राथमिकता यही रहेगी कि जो प्रदेश से मुझे जिम्मेदारी मिलेगी, गाइडलाइन मिलेगी, उस गाइडलाइन को मैं निभाऊंगा।
मतलब फिलहाल हम ये मानकर चलें कि भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा का ध्यान केवल और केवल कोरोना को हराने को लेकर और जनता की अधिक से अधिक मदद करने को लेकर है, संगठन के विस्तार को लेकर फिलहाल कोई योजना नहीं है।
देखिए, जब तक इस संकट से हम बाहर नहीं आ जाते, धीरे प्रवास चल जाएगा, हम साइड में नाम सोचेंगे संगठन के लिए, लेकिन जब तक आगामी प्रदेश से और शीर्ष नेतृत्व से इस, इसको लेकर, इससे जब तक हम कोरोना संकट से बाहर नहीं आएंगे तो हम अभी आगामी इसको डिले करेंगे।
तो जनता से कोई अपील करना चाहेंगे प्लाज्मा डोनेशन को लेकर?
जनता से मैं यही अपील करना चाहता हूं कि आप अगर प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं, आपके प्लाज्मा से किसी भाई की, किसी माता की, किसी बहन की ज़िंदगी बच सकती है, तो कृपया करके आप डरे मत। प्लाज्मा आपका तभी डॉक्टर लेंगे यदि आपके एंटीबॉडी सेल ज़्यादा बने होंगे। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्लाज्मा डोनेट करवाने के काम।
धन्यवाद राहुल जी। तो ये थे हमारे साथ राहुल राणा जी, भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष, जिन्होंने स्पष्ट कर दिया कि फिलहाल भाजपा जनता पार्टी युवा मोर्चा का पूरा ध्यान कोरोना को हराने कर हराने को है और लोगों की अधिक से अधिक मदद करने को लेकर है। राहुल जी जो है प्लाज्मा डोनेशन अभियान पर जुटे हुए हैं। जिन लोगों को कोरोना हुआ, कोरोना को हरा चुके हैं, तो एंटीबॉडी बन चुकी है, उनसे राहुल जी ने सीधे तौर पर अपील की है कि वे अधिक से अधिक आगे आकर आएँ, प्लाज्मा डोनेशन करें, क्योंकि उनका डोनेट किया हुआ प्लाज्मा असंख्य लोगों को नया जीवन दान दे सकता है। धन्यवाद।